नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel College Update में। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PM Kusum solar pump yojana 2021 के बारे में। सो गाइस, इस वीडियो में हम पूरे डिटेल्स में बात करेंगे कि आपको कितने परसेंट तक सब्सिडी मिलेगी, आप इस सब्सिडी का फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं, आप इसका आवेदन कहां से कर सकते हैं, कौन-कौन इसके पात्र है, आपको कितने परसेंट तक सब्सिडी मिलेगी और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और दस्तावेज आपके कौन-कौन से लगेंगे। सो गाइज, इस प्रकार की कोई भी अपडेट यदि आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको यदि kusum solar pump yojana से जुड़ी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे देश में पेट्रोल और डीजल के दाम काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिससे वजह से किसान भाइयों को काफ़ी दिक्कत हो रही है आपके खेत की सिंचाई करने में, चाहे कोई भी जो खेतीबाड़ी का काम है, ट्रैक्टर के लिए उनको बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सो इसी को देखते हुए केंद्र सरकार ने ये योजना लेकर के आई है kusum solar pump yojana 2021। कई इस योजना के पात्र कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से स्टेट में ये लागू हुआ है, कैसे आप इसका लाभ ले सकते हैं। तो इस प्रकार की कोई भी अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप सोलर एनर्जी से जुड़कर कुछ अलग इनकम भी बनाना चाहते हो तो फिर इस सरकार की योजना आप उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही अच्छी है जो कि अदर से इनकम भी करना चाहते हैं। खेती के अलावा अदर भी आप इस योजना से जुड़ के अदर इनकम भी कर सकते हैं। सो गाइस, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे देखते हैं कि कौन-कौन सी कैसे आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। अगर आप सोलर ऊर्जा से जुड़ा कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो फिर सरकार की PM Kusum Yojana के साथ जुड़ने की सोच सकते हैं। केंद्र सरकार का लक्ष्य 2022 तक किसानों को आय दोगुनी करने का है, जिसके चलते केंद्र सरकार ने किसानों के लिए कई योजनाएं शुरू की हैं। इन्हीं में से एक योजना है PM Kusum Yojana को साल 2019 में शुरू किया गया, जिसके बाद बजट 2020 में वित्त मंत्री ने इस योजना का विस्तार किया है। इस योजना के तहत किसानों को सब्सिडी पर सोलर पैनल मिलते हैं, जिससे वे बिजली बना सकते हैं। ज़रूरत भर बिजली का इस्तेमाल करके वे बाकी को बेचकर अतिरिक्त इनकम भी कमा सकते हैं। इस योजना के तहत 20 लाख किसानों को सोलर पंप लगाने में मदद की जाएगी। 15 लाख किसानों को ग्रिड से जुड़े सोलर पंप लगाने के लिए धन मुहैया कराया जाएगा। इस योजना पर सरकार ने चौ-, चौंतीस हज़ार चार सौ बाईस करोड़ रुपए का खर्च करने का ऐलान किया है। सो गाइस, यदि आप खेती से अलग भी इनकम करना चाहते हो तो आपके पास जो सिंचाई करने के बाद जो आपकी बिजली बच रही है आप उसे बेच के अपने पैसे भी अलग से कमा सकते हो। इस योजना के जरिए बिजली या डीजल से चलने वाली सिंचाई पंप को सोलर एनर्जी में चलने वाले पंप में बदला जाएगा। सोलर पैनल से पैदा होने वाली बिजली का इस्तेमाल पहले अपनी सिंचाई के काम में करेंगे। इसके अलावा जो बिजली अतिरिक्त बचेगी उसे विद्युत विभाग कंपनी को बेचकर 25 साल तक आमदनी कर सकते हैं। इसका एक और फायदा है कि सौर एनर्जी से डीजल और बिजली के खर्च से भी राहत मिलेगी और प्रदूषण भी कम होगा। सोलर पैनल पच्चीस तक पच्चीस सालों तक चलता है और इसका रखरखाव भी काफ़ी आसान होता है। इसे ज़मीन के मालिक या किसान को हर साल आपको एक एकड़ से साठ हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपये तक आमदनी कर सकते हैं अगले पच्चीस साल तक, क्योंकि जो सोलर पैनल की अवधि है, जो सोलर पैनल चलता है, ये पच्चीस सालों तक चलता है। सो आइए बात करते हैं इसमें आपको छूट कैसे मिलेगी। इस योजना के तहत किसानों को अपनी ज़मीन पर सोलर पैनल स्थापित करने के लिए केवल दस फीसदी रकम का भुगतान करना होता है। केंद्र और राज्य सरकारें किसानों को बैंक खाते में साठ फीसदी सब्सिडी की रकम देती है। इसमें केंद्र और राज्यों की ओर से बराबर का योग, योगदान देने का प्रावधान है। वहीं बैंक की ओर से तीस फीसदी का लोन भी प्रावधान किया जाता है। इस लोन को किसान अपनी होने वाली आमदनी से आसानी से भर सकते हैं। सो गाइस, आप सोच सकते हैं कि इसमें साठ परसेंट जो पैसे हैं आपके सरकार दे रही है, आपको केवल दस परसेंट पैसे वहाँ पे जमा करने हैं और तीस फीसदी का जो लोन है सो गाइस पूरा लेकर के यानी कि आपको नब्बे परसेंट तक का छूट मिल रहा है और दस फीसदी केवल आपको पैसे लगाने हैं। सो गाइस, आइए आगे बात करते हैं आप इसका आवेदन कैसे कर सकते हैं। पीएम kusum yojana के तहत आवेदन के लिए सरकारी website M N R E Z G O V dot in पर जाकर registration करना होगा। इसके लिए आधार कार्ड, प्रॉपर्टी के दस्तावेज और बैंक खाते की जानकारी देनी होगी। solar plant लगवाने के लिए ज़मीन विद्युत सब स्टेशन से पाँच किलोमीटर तक दायरे में होनी चाहिए। किसान solar plant खुद या डेवलपर को ज़मीन पट्टे पर देकर लगवा सकते हैं। सो गाइज, आपके पास यदि खुद की ज़मीन है तो आप वहाँ पे लगवा सकते हो, नहीं तो आप किसी की ज़मीन किराए पर ले करके उस पर आप इसको लगवा सकते हो। सो गाइज, आइए बात करते हैं इस योजना के कुछ और बड़े फायदों के बारे में। पीएम kusum yojana के तहत किसानों को सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि उन्हें सिंचाई के लिए फ्री बिजली मिलेगी। इस योजना से किसानों को डीजल और केरोसिन तेल पर निर्भरता घटेगी। दूसरा फायदा यह है कि इससे पैदा होने वाली अतिरिक्त बिजली को वे किसी कंपनी को बेच सकेंगे। इस योजना से किसान और ऊर्जा उत्पादन करने और उसे ग्रिड को बेचने में सक्षम होंगे, यानी उनकी आमदनी भी बढ़ेगी। सो गाइज, उम्मीद करते हैं ये योजना आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी है, किसान भाइयों के लिए ये योजना बहुत अच्छी है, आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। सो गाइज, आप लोग कमेंट करके पूछते हैं कि कब से पोर्टल स्टार्ट हो रहा है। सो गाइज, कब अभी पोर्टल इस समय बंद चल रहा है, इसका पोर्टल आगे खुलेगा तो हम उसके बारे में आपको बता देंगे। ये पोर्टल हमेशा आप लोग हमेशा चेक करते रहिए, कोई भी अपडेट यदि आपको सबसे पहले चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, हम इस पर बता देंगे कि कब ओपन हो रहा है और कब क्लोज हो रहा है। सो गाइस, ये सरकारी है, इसको कुछ समय के लिए चालू किया जाता है, फिर बंद किया जाता है, चालू किया जाता है, बंद किया जाता है इस पोर्टल को। सो गाइस, आप रेगुलर इसको जाके चेक कर सकते हो। सो गाइस, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और गाइस, यदि आप डेली चेक करना चाहते हो इसको जाके वहाँ पे चेक कर सकते हो, M N R E dot G O V dot in पर जाकर आप इसे हमेशा चेक कर सकते हो। नहीं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यदि कभी भी पोर्टल ओपन होता है तो हम आपको सबसे पहले बता देंगे।
सो गाइज किसान भाइयों, यदि आप इसी प्रकार से जुड़ी कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लाइक करके ही जाइएगा, क्योंकि इस प्रकार हमें मोटिवेशन मिलता है कि आप लोगों के लिए आगे और भी वीडियो लाते रहें। यदि आपको इसमें ऑनलाइन आवेदन करने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। सो गाइज मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।